आईने में जरा खुद को देखो कभी।
Hey guys, welcome to my YouTube channel editor Anand. तो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम कुछ इस प्रकार से स्टेटस वीडियो बनाने वाले हैं, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख चुके हो। तो फ्रेंड, अगर आप भी अपने मोबाइल फोन से कुछ इस प्रकार का स्टेटस वीडियो क्रिएट करना चाहते हो तो इस वीडियो को आपको एंड तक देखना है, ताकि आप स्टेप बाय स्टेप समझ पाए कि वीडियो को कैसे एडिट करना है। फ्रेंड, ऐसे स्टेटस वीडियो बनाने के लिए हमें एक एप्लीकेशन चाहिए जिसका नाम है Kinemaster. तो उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और फ्रेंड अभी तक आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कर देना। तो चलिए फ्रेंड, हम अपने Kinemaster एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ से हमने अपने Kinemaster एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है। अब यहाँ से हमें प्लस के आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ पर हमें 9.16 का रेशियो लेना है। लेने के बाद यहाँ पर हमें क्रिएट पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर हम सबसे पहले अपने इमेज का सिलेक्शन करेंगे। तो जिस भी फाइल में आपका इमेज है उस फाइल को ओपन कर लेना है। तो फ्रेंड, यहाँ से हमने अपने बैकग्राउंड इमेज का सिलेक्शन कर लिया है। उसके बाद इसकी ड्यूरेशन को खींचकर हमें कुछ इस प्रकार से बढ़ा लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, यहाँ पर आप जितने सेकंड का बनाना चाहते हो उतने सेकंड का रख सकते हो। उसके बाद यहाँ पर हमें पेन एंड जूम में आना है और हमें कुछ इस प्रकार से इससे बराबर कर देना है। और यहाँ पर हमें स्क्रीन पर डबल टैप करना है कुछ इस प्रकार से, और हमारा फोटो फुल स्क्रीन में हो जाएगा। अब यहाँ पर हमें क्लिक करके इसकी स्क्रीन को हमें कुछ इस प्रकार से जूम कर लेना है। उसके बाद स्क्रॉल करके स्टार्टिंग पोजीशन पे आ जाना है। अब फ्रेंड, इसमें अपना फोटो ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने फोटो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड, आप चाहो तो अपना फोटो भी ऐड कर सकते हो। फ्रेंड, मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं कि मैं यहाँ पर जिस फोटो का यूज कर रहा हूं उसका हमने png पहले से निकाल कर रखा था। अगर आपको फोटो का png निकालना नहीं आता है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर आपको एक वीडियो का लिंक मिल जाएगा, वहीं से आप देखकर सीख सकते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ से हमने अपने फोटो को ऐड कर लिया है। उसके बाद हमें कुछ इस प्रकार से इसे जूम कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, कुछ इस प्रकार से आपको भी जूम करके लाना है। यहाँ पर नीचे के साइड में ऐसे करके सेट कर देना है। देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको भी सेट कर देना है। उसके बाद इसकी ड्यूरेशन को खींचकर हमें कुछ इस प्रकार से यहाँ पर एंड तक रख लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको भी कर देना है और यहाँ से हमें बैक आ जाना है। अब फ्रेंड, इसमें अपना ग्रास का png photo ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने ग्रास वाले png photo को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ से हमने अपने ग्रास वाले png photo को ऐड कर लिया है। उसके बाद हमें कुछ इस प्रकार से इसे जूम कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, जूम करने के बाद हमें लाना है कुछ इस प्रकार से यहाँ पर नीचे के साइड में ऐसे करके सेट कर देना है। देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको भी सेट कर देना है। सेट करने के बाद यहाँ से हमें इसकी ड्यूरेशन को खींचकर कुछ इस प्रकार से यहाँ पर एंड तक रख लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको भी रख लेना है। उसके बाद यहाँ से हमें बैक आ जाना है। अब फ्रेंड इसमें अपना Lyrics status video ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने लिरिक्स वाले स्टेटस वीडियो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने लिरिक्स को ऐड कर लिया है। उसके बाद हमें कुछ इस प्रकार से इसे थोड़ा सा आगे की तरफ स्क्रॉल कर देना है ताकि जो हमारा टेक्स्ट है वो दिखने लगे। उसके बाद यहाँ पर हमें ऊपर के साइड में ले जाना और उसे हमें कुछ इस प्रकार से थोड़ा सा जूम कर लेना है। जूम करने के बाद हमें कुछ इस प्रकार से इसे सेट करना है। देख सकते हो फ्रेंड, यहाँ पर आपको सेट कर देना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे के साइड में आएंगे तो यहाँ पर हमें ब्लेंडिंग में आना है। ब्लेंडिंग में आने के बाद हमें कुछ इस प्रकार से इसे मल्टीप्लाई कर देना है। मल्टीप्लाई करने के बाद यहाँ से हमें बैक आ जाना है। अब फ्रेंड इसमें अपना एक टेम्पलेट वीडियो ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने टेम्पलेट वाले वीडियो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं कि मैं यहाँ पर जितने फोटोज और वीडियोज का यूज करूंगा उनका सबका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ पर हमें स्पीड स्क्रीन पे आ जाना है, इसे हमें फुल स्क्रीन में कर लेना है। करने के बाद यहाँ से बैक आ जाना है कुछ इस प्रकार से देख सकते हो फ्रेंड। बैक आने के बाद यहाँ पर नीचे के साइड में आएंगे तो यहाँ पर हमें ब्लेंडिंग में आना है। ब्लेंडिंग में आने के बाद हमें कुछ इस प्रकार से इसे स्क्रीन कर देना है। उसके बाद यहाँ से हमें कुछ इस प्रकार से बैक आ जाना है। तो फ्रेंड हमारा स्टेटस वीडियो कम्प्लीटली बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए फ्रेंड आपको थोड़ा सा प्ले कर कर दिखाते हैं। तो देख सकते हो फ्रेंड हमारा स्टेटस वीडियो कुछ इस प्रकार से बनकर तैयार हुआ है। अब इसे अपने फोन में सेव करने के लिए यहाँ पर हमें इस एरो पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्वालिटी आप अपने हिसाब से रख सकते हो और सेव पर क्लिक।